ओम महालक्ष्मी नमो नमः। गुरुवार को इन उपायों से चमकेगी किस्मत, छप्पर फाड़ मिलेगा धन। दोस्तों, गुरुवार को बृहस्पतिवार भी कहा जाता है। गुरु जहां एक महत्वपूर्ण ग्रह है, बृहस्पति को देवताओं का गुरु भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यता के मुताबिक गुरुवार को जगत के पालनहार भगवान विष्णु का दिन भी माना जाता है। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की विशेष रूप से पूजा अर्चना की मान्यता है। भगवान विष्णु को जगत का पालनहार कहा जाता है। उनके आशीर्वाद से मनुष्य को सभी तरह की परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। भाग्य साथ नहीं दे रहा है या कोई भी समस्या चल रही है तो गुरुवार के दिन कुछ आसान उपाय करने से आपकी किस्मत बदल सकती है। हिंदू शास्त्रों में बृहस्पतिवार को धन और समृद्धि के लिए खास तौर पर माना जाता है। भगवान विष्णु की आराधना के लिए बृहस्पतिवार का दिन सर्वोत्तम माना गया है। मान्यता के मुताबिक गुरुवार को भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करने से मनुष्य का जीवन सुखों से भर जाता है। गुरुवार को लक्ष्मी नारायण दोनों की एक साथ पूजा करने से जीवन में खुशियां आती है और पति पत्नी के बीच कभी दूरियां नहीं आती। साथ ही धन में भी वृद्धि होती है। जीवन में कई तरह की परेशानियां आती है जिनका हम चाहते हुए भी हल निकाल नहीं पाते हैं। कुछ समस्याएं जैसे कड़ी मेहनत करने पर भी हमें उसका फल नहीं मिलता, सही जीवन साथी की तलाश खत्म नहीं होती, घरेलू समस्याएं, मानसिक तनाव जैसी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए गुरुवार को पूजा करने से सुख शांति मिलती है। इतना ही नहीं, अगर कुंडली में गुरु खराब है तो मनुष्य अपने जीवन में कभी भी तरक्की नहीं कर सकता। गुरु को धन, वैवाहिक जीवन और संतान का कारक भी माना जाता है। गुरुवार को केसर, पीला चंदन या फिर हल्दी का दान करना बहुत शुभ माना गया है। ऐसा करने से गुरु मजबूत होता है, जिससे आरोग्य और सुख की वृद्धि होती है। साथ ही घर में सुख शांति का वास होता है। अगर आप इनका दान नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, इन्हें तिलक के रूप में लगाने से भी लाभ मिलता है।
गुरुवार के दिन अगर आप कुछ खास उपाय करते हैं तो आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। तो आइए जानते हैं गुरुवार के दिन किए जाने वाले कुछ उपायों के बारे में। गुरुवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करें। स्नान के समय ओम ब्रू बृहस्पति नमः इस मंत्र का जाप करें। गुरु के सभी प्रकार के दोष दूर करने के लिए आप गुरुवार के दिन नहाने के पानी में चुटकी भर हल्दी डालकर स्नान करें। नहाने के बाद आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप जरूर करें। गुरुवार का व्रत रखें और केले के पौधे में जल अर्पित कर पूजा अर्चना करें। ऐसा करने से विवाह में आने वाली रुकावटों का समाधान होता है। और अगर आप विवाहित है तो आपके वैवाहिक जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं आती। स्नान के बाद पीले रंग के वस्त्र धारण करें। स्नान के बाद भगवान विष्णु की प्रतिमा व चित्र के सामने घी का दिया जलाए। भगवान विष्णु को पीले रंग के फूलों के साथ तुलसी का एक छोटा सा पत्ता अर्पित करें। अपने माथे पर हल्दी, चंदन या केसर का तिलक धारण करें। मान्यता के मुताबिक भगवान बृहस्पति को पीले रंग की चीजें बहुत पसंद है, इसलिए इस दिन ब्राह्मणों को पीले रंग की वस्तुएं जैसे चने की दाल, फल आदि दान करें। इस दिन सुबह के समय चने की दाल और थोड़ा सा गुड़ को घर के मुख्य द्वार पर रखें। इस दिन को धार्मिक महत्व के लिहाज से भी काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। घर में धन की बरकत के लिए गुरुवार का दिन सबसे शुभ माना जाता है। इस दिन पीले रंग की चीजों को विशेष महत्व दिया जाता है। गुरुवार के दिन न तो किसी को उधार दे और न ही किसी से उधार ले। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपकी कुंडली में गुरु की स्थिति खराब हो सकती है और आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप गुरुवार का व्रत रखते हैं तो इस दिन सत्यनारायण की व्रत कथा जरूर सुने या पढ़े। ओम महालक्ष्मय नमो नमः। धन्यवाद।